हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में दो महत्वपूर्ण जानकारियां आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं। DA/DR पर लेटेस्ट अपडेट आज होगी 53% DA/DR की घोषणा। आज 9 अक्टूबर को है कैबिनेट मीटिंग। युद्ध सम्मान योजना 15 लाख का क्या है लेटेस्ट स्टेटस, क्योंकि बहुत से पेंशनर सवाल पूछ रहे हैं। देखिए, रिकॉर्ड से भी एक लेटर आया है, जिला सैनिक बोर्ड ने भी एक्सेप्ट किया है। दोनों लेटर्स को दिखाऊंगा और आपको क्या करना है वो भी जानकारी आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, आप यहाँ पर न्यूज़ में देख सकते हैं, seventh pay commission government likely to announce 3% DA hike in October, all eyes on cabinet meeting. जी हाँ, 9 अक्टूबर 2024 को यानी आज आपकी कैबिनेट मीटिंग है और बहुत ज़्यादा उम्मीद बन जाती है क्योंकि दशहरा की छुट्टी होने वाली है और दिवाली बोनस और DA/DR पर आज पूरी संभावनाएं हैं कि देखिए फैसला होता हुआ दिखाई दे, क्योंकि काफ़ी दिन से चर्चा चल रही है कि DA/DR की घोषणा होगी, लेकिन अभी तक सरकार ने घोषणा नहीं की है। तो आज हम उम्मीद करते हैं कि ये आपको घोषणा आती हुई दिखाई देगी। जो भी अपडेट होगा आपके साथ शेयर जरूर किया जाएगा। अब चलते हैं दूसरी बड़ी जानकारी की तरफ, जो है युद्ध सम्मान योजना को लेकर। देखिए, मुझे कमेंट आता है, नमस्कार सर, युद्ध सम्मान योजना रिकॉर्ड ऑफिस से लेटर भेजा है, बहुत देर से मिला, क्या डाटा 24 अगस्त को 31 अगस्त तक देता, यानी 1 सितंबर को हमें लेटर मिला। उन्होंने ये बताया और लेटर भी उन्होंने मेरे साथ शेयर किया जो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ। देखिए, 24 अगस्त को ही उन्होंने लेटर शेयर कर दिया और जो हवलदार हैं उनके नाम पर इन्होंने लेटर बना दिया, बाई पोस्ट भेजा इनको। Proposal of grant of one time payment of rupees 15 lakh under Yudh Samman Yojana. It is intimated that proposal of grant of one time payment of rupees 15 lakh under Yudh Samman Yojana is under consideration with Department of Ex-Servicemen Welfare. और देखिए, बहुत से जो लेटर्स थे एमओडी के, डीएसडब्ल्यू के, उनका हवाला दिया गया और बताया गया कि अगर आपने 1965, 1971 वार में भाग लिया है और आपको समर सेवा मेडल, पूर्वी स्टार या पश्चिमी स्टार मेडल मिला है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। Details mentioned in appendix A attached to this letter are required to be submitted to higher headquarters duly filled in and signed by ex-servicemen or by their spouse along with following supporting documents. क्या क्या डॉक्यूमेंट्स मांगे गए? Proof of present annual income duly signed by sarpanch या तहसीलदार, प्रूफ ऑफ प्रेजेंट ऑक्यूपेशन जो सरपंच के द्वारा साइंड हो, इनकम टैक्स डिटेल 2019, 20, 21, 22, 20, 21, 23, 24 और 22, 23, यानी 19, 20 से लेके 24 तक का डाटा मांगा। Address, contact number, email ID, Aadhaar and PAN number, ex serviceman और their spouse, NEFT form और कैंसिल्ड चेक और first page of bank passbook, ये डाटा मांगा गया। और ये डाटा उन्होंने बताया कि थर्टी फर्स्ट अगस्त तक ये डाटा हमें आगे भेजना है। लेकिन जैसे देखिए यहाँ पर उन्होंने अपना मोबाइल नंबर भी दिया और मेल भी दी कि आपको कोई परेशानी हो तो आप हमें कॉल करें या मेल करें। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि ये लेटर एक्चुअली उन्होंने भेजा इनको चौबीस सितंबर को, लेकिन इनको जो लेटर मिला इनको मिला एक सितंबर के बाद में, यानी उनको जो ड्यू डेट थी इकतीस अगस्त, उससे काफ़ी बाद में ये लेटर मिला। फिर मैंने इनसे बताया कि आप इस नंबर पे कॉल कीजिए। जब उन्होंने इस नंबर पे कॉल किया तो उन्होंने कहा आप अपना डाटा अब भी हमें सेंड कर सकते हैं, तो इन्होंने अपना डाटा जो है उनको सेंड कर दिया। यहाँ पर देखिए ये पूरा उसका सेकंड फॉर्म था जो उसमें अटैच था। ये डाटा इस फॉर्मेट में आपको भेजना है, नाम, rank, age, address, contact number, particulars, date of birth वगैरह के साथ में, लैंड कितनी है, income certificate, occupation, annual income क्या है और रिमार्क्स में सारा डाटा उनको भर के भेजना था। आगे बात करते हैं, एक पेंशनर्स ने बताया मेरे दादाजी का युद्ध सम्मान का फॉर्म भर दिया मैंने, उनके पास दो मेडल थे तो सैनिक बोर्ड में उन्होंने फॉर्म एक्सेप्ट कर लिया है। तो मैंने पूछा कि आपको कोई रिसिप्ट वगैरह दिया, तो उन्होंने बोला रिसिप्ट नहीं दिया, लेकिन जो फॉर्म था वो मैंने कॉपी कर लिया है। तो देखिए ये जो है जिला सैनिक कल्याण कार्यालय कोल्हापुर युद्ध सम्मान के हिसाब से है, ये फॉर्म था जो उनको वहाँ पर दिया गया था और ये देखिए जो है उन्होंने भर के सबमिट कर दिया है और वहाँ पर उन्होंने सबमिट कर लिया है। तो युद्ध सम्मान को लेकर आप भी देखिए अपने रिकॉर्ड ऑफिस से लगातार संपर्क में रहे। अगर आप उसके लिए एलिजिबल हैं तो आपका भी डाटा ज़रूर लिया जाएगा। अभी क्योंकि कंसिडरेशन ऐसा नहीं है कि तुरंत आपको दिया जा रहा है, तो आप निश्चिंत रहिए। अगर उसमें आपका नाम आता है, जैसे इनको देखिए भेजा चौबीस सितंबर अगस्त को, लेकिन इनको मिला सितंबर में काफ़ी लेट, और अक्टूबर में इन्होंने जाके अपना डाटा उनको जो है व्हाट्सअप किया है, या जो भी उन्होंने कॉल करके डाटा मांगा था वो डाटा उनको पहुंचाया गया है। तो ये जानकारी थी युद्ध सम्मान योजना को लेकर। अगर आपके पास भी मेडल्स हैं, आप एलिजिबल हैं, तो अपने रिकॉर्ड या जिला सैनिक बोर्ड जब भी आपसे टाइम मिले एक दो बार बीच बीच में बातचीत ज़रूर करते रहें। जानकारी आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।